तो आप सभी को बताना चाहता हूँ इस वक्त की जो है सबसे बड़ी अपडेट के बारे में, इस वक्त की आप लोगों के लिए सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में। जी हाँ, इस वक्त की जो है सबसे बड़ी अपडेट, इस वक्त की आप लोगों के लिए सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है निकल कर आ रहा है 2024 में सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी को बताना चाहता हूँ कि भूपेश बघेल ने किया पर्दाफाश। जी हाँ, जो वर्तमान सरकार है विष्णु देसाई सरकार है, बीजेपी की गवर्नमेंट है, तो पूर्व मुख्यमंत्री भूपे पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा पर्दाफाश किया गया है। इस वक्त की जो है सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी के लिए निकल कर आ रहा है। बीजेपी नहीं खरीदेगी, नहीं खरीदेगी 3100 रुपये में धान और ना ही महिलाओं को जो है मिलेगा 12000 रुपये। ये सिर्फ एक चुनावी जुमला था और चुनावी जुमला में छत्तीसगढ़ के सभी किसान, छत्तीसगढ़ के सभी महिलाओं को एक तरह से अगर हम बोले तो चुनावी मोहरा की तरह यूज़ किया गया और चुनाव में जो है बीजेपी ने प्रचंड बहुमत से चौवन सीटों पर जीत हासिल की और छत्तीसगढ़ में पूर्ण बहुमत की सरकार बना पाई। और इसके अलावा भी अगर हम बात करें तो नहीं मिलेगा 18 लाख गरीब परिवारों को पीएम आवास योजना, क्योंकि अगर ये इन सभी योजनाओं का लाभ अगर बीजेपी आप सभी को देती तो कम से कम जो है जो कैबिनेट का बैठक है, जो कैबिनेट का बैठक होता है अभी तक का जो है पांच बार जो है, जी हाँ पांचवी बार हो चुका है कैबिनेट की बैठक, अभी छठवीं बार जो है आप सभी के लिए कैबिनेट का बैठक होने वाला है 24 जनवरी को। तो कैबिनेट का बैठक जब होता है तो उसमें ये सभी चीज़ों, इन सभी चीज़ों पर बात ही नहीं होती, इन सभी चीज़ों पर किसी भी तरह से खुलकर जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा बात ही नहीं किया जाता। चुनाव के समय तो बोला था कि जब हमारी गवर्नमेंट आएगी, जब हमारी सरकार आएगी, भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट आएगी तो महतारी वंदना योजना को जैसे ही हम जीतेंगे, <clears throat> जी हाँ, जैसे ही मतगणना होता है, जैसे ही चुनाव का रिजल्ट आता है, उसके अगले सिर्फ 10 दिनों में ही छत्तीसगढ़ में सिर्फ 10 डेज में ही महतारी वंदन योजना को जो है लागू कर दिए जाएंगे, जिससे कि छत्तीसगढ़ के सभी प्रत्येक विवाहित महिलाओं के बैंक अकाउंट में पूरे के पूरे जो है राशि छत्तीसगढ़ के प्रत्येक विवाहित महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसों की राशि जो बारह हजार रुपये सालाना ट्रांसफर करने की बात है वो जो है ट्रांसफर किए जा सके बारह हजार रुपये और प्रति महीना महतारी वंदना योजना में एक हजार रुपये जो है ट्रांसफर किए जा सके, ये चीज़ें। लेकिन अभी तक के जो है किसी भी तरह से अगर हम देखें तो पांच बार जो है कैबिनेट के बैठक हो चुका है जब से छत्तीसगढ़ के नए सीएम बने हैं तब से लेकर अभी तक के जो है इन सभी चीज़ों पर मोहर नहीं लगा है और ना ही इकतीस सौ रुपये जो धान खरीदी का जो वादा था, एमएसपी जो समर्थन मूल्य था, अभी तो इक्कीस सौ तिरासी रुपये में जो है धान खरीदी हो रहा है। जी हाँ, इक्कीस सौ तिरासी रुपये आपको जो पैसा मिल रहा है ये तो केंद्र सरकार की है ना, एमएसपी जो समर्थन मूल्य है। लेकिन जो अंतर की राशि जो बच जाता है नौ सौ सत्रह रुपये प्रति क्विंटल की दर से जो बोनस का राशि, जो बोनस का पेमेंट देना है वो आखिरकार कब मिलेगा, क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा और ना ही मुख्यमंत्री।
विष्णु देसाई जी के द्वारा इसके लिए जो है ऑफिशियली तौर पर बोला जा रहा हो कि इस डेट को मिलेगा, इस तारीख को मिलेगा। अभी तक ऐसे कोई भी चीज़ें आपको देखने को नहीं मिल रहा है। कम से कम एक स्पेसिफिक डेट तो बताना चाहिए, कम से कम महीने तो बताना चाहिए कि इस महीने आपको जो धान का जो बोनस का पैसा है पैसा है, जो अंतर की राशि है, वो इस महीने से आप सभी किसानों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा या आप सभी के खातों में पैसों की राशि ट्रांसफ़र किया जाएगा। लेकिन अभी तक के ये सभी चीज़ें किसी भी तरह से देखने को नहीं मिल पा रहे। इसी वजह से छत्तीसगढ़ के सभी किसान बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा चिंतित नजर आ रहे हैं कि आखिरकार बीजेपी ने हमसे जो वादे किए थे, आखिरकार उन वादों का क्या, उन वादों को पूरा करेगी या फिर नहीं करेगी। और इसके अलावा भी अगर हम बात करें तो जो राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत जो 4th किस्त की राशि है, जो 4th किस्त के पेमेंट है, 3 महीने से भी ज़्यादा का समय हो चुका है। आचार संहिता के पहले ही आप सभी को 3 किस्तों का पैसा जो कांग्रेस सरकार में थी, कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, तो उन्होंने 3 किस्तों का पैसा पहले दे दिया था। लेकिन जो 4th किस्त की राशि है, जो 4th किस्त के पेमेंट है, जो चौथी किस्त की राशि है, वो चौथी किस्त की राशि, वो 4th किस्त के पेमेंट आप सभी को नहीं मिला, क्योंकि कांग्रेस की सरकार तो जा चुकी है, बीजेपी की गवर्नमेंट आ चुकी है, लेकिन चौथी किस्त को लेकर जो चौथी किस्त के बोनस के राशि है, इसको लेकर भी अभी तक के बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा कोई भी किसी भी तरह से ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया गया है। और बीजेपी के कई मंत्री तो ऐसे बोलते हैं कि ये कांग्रेस की योजना थी, तो जब कांग्रेस ने नहीं दिया तो हम क्यों दें, उनका पैसा हम क्यों दें, ऐसा बोलते हैं। तो भाई उनका पैसा या कोई धान का एक्स्ट्रा पैसा, बोनस का पैसा नहीं था, ये उनका हक का पैसा था जो उन्होंने धान बेचे थे, वो 3 किस्तों का पैसा मिल चुका था। जो चौथी किस्त की राशि है वो उनको देना चाहिए जो राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत। तो ऐसे ही होता है चुनाव के टाइम आप लोगों से बहुत से चुनावी वादे, चुनावी लुभावना जो है किए जाते हैं, लेकिन जैसे ही आ, सरकार बन जाती है, जैसे ही गवर्नमेंट बन जाती है, प्रचंड बहुमत की सरकार आ जाती है, क्योंकि अगर छत्तीसगढ़ के सभी किसानों ने, अगर छत्तीसगढ़ के सभी महिलाओं ने बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट नहीं किया होता चुनाव में, इलेक्शंस में बढ़ चढ़कर वोट नहीं दिया होता, तो छत्तीसगढ़ में शायद बीजेपी की जीत नहीं हो पाती। भारतीय जनता पार्टी की सरकार इसी वजह से बन पाई है, बीजेपी की गवर्नमेंट इसी वजह से बन पाई है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में सभी किसानों ने, सभी महिलाओं ने, सभी गरीब परिवारों ने जो है अपना पूर्ण वोट देकर जो है छत्तीसगढ़ में बीजेपी की गवर्नमेंट बनाई है, सरकार बनाई है। अभी तक के अगर हम बात करें तो 18 लाख गरीब परिवारों के बैंक अकाउंट में आवास योजना का पैसा ट्रांसफर होना है। ये चीज़ें कहा कही जा रही है ना कि 18 लाख गरीब परिवारों को पीएम आवास योजना के तहत प्रधानमंत्री आवास मिलेगा, लेकिन अभी तक के तो एक भी एक भी गरीब परिवारों के बैंक अकाउंट में पैसों की राशि, एक भी गरीब परिवारों के बैंक खातों में आवास योजना के तहत आवास का जो पैसा है, आवास योजना के तहत जो आवास की राशि है वो तो ट्रांसफ़र नहीं हुआ। सिर्फ कहने और करने में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पर्दाफाश किया है बीजेपी गवर्नमेंट्स की कि बीजेपी नहीं खरीदेगी नहीं खरीदेगी 3100 रुपये और ना ही महिलाओं को मिलेगा 12000 रुपये जो चुनाव के टाइम कहा गया था, और ना ही 18 लाख गरीब परिवारों को आवास मिलेगा और ना ही 1 लाख पदों पर जो भर्ती होगा। सिर्फ चुनाव के समय बड़े-बड़े वादे, बड़े-बड़े दावे कर दिए गए थे और ना ही किसानों का बैंकों का जो है कर्जा माफ होगा। ये सिर्फ एक चुनावी जुमला था और चुनावी जुमला की तरह आप सभी को यूज़ किया गया। अब चुनाव खत्म हो चुका है, छत्तीसगढ़ में बीजेपी की सरकार आ चुकी है। अब उनकी मर्जी आप लोगों के लिए जो वादे थे उन वादों को पूरा करेंगे या फिर उन सभी वादों को पूरा नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर हम बात कर लें, ये तो हो गया जो बेरोजगारी भत्ता के, हो सकता है कि बहुत जल्द ये बेरोजगारी भत्ता जो 2500 रुपये छत्तीसगढ़ के सभी बेरोजगार युवाओं को मिलता है, इस बेरोजगारी भत्ता योजना को भी बंद कर दिया जाए, क्योंकि भूपेश बघेल के जो कांग्रेस सरकार के जो 10 से 15 योजना है उन सभी योजनाओं को जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा बदलने की तैयारी चल रही है। सभी योजनाओं को बंद कर दिया जाएगा, तो आने वाले टाइम में ही पता चल सकेगा। तो फिर अगर हम देखें तो बीजेपी जिस वादे को, जो मोदी की गारंटी के घोषणा पत्र को लेकर जो आई थी, सरकार बनाई थी, उन सभी वादों को किसी भी तरह से पूरा नहीं किया जा रहा है। तो यही आज की वीडियोस में मैं आप लोगों के सभी क्वेश्चंस पूरा डाउट क्लियर करना चाहता था। I hope आप सभी को जो है वीडियोस पसंद आया हो। अगर मेरे द्वारा दी गई सभी जानकारी अपडेट पसंद आए तो प्लीज़ जो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर ना आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना और वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना, जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करो, जिससे कि सभी तक जो है वीडियो जो है पहुंच सके और उन तक जानकारी अपडेट मिल सके। और कुछ भी नई अपडेट निकल कर आएगा तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। Thank you so much video देखने के लिए, धन्यवाद आप सभी।